UP Tak का परिवार अब सत्तर लाख। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
कि आजकल लोग जो है रामचरित मानस के ऊपर लोग टिप्पणी करते हैं और सरकार का भी जो है, सरकारों से जो हमारी मांग भी है कि रामचरित मानस को राष्ट्रीय जो है ग्रंथ घोषित होना चाहिए। तो यही चाहते हैं कि हमारे देश में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई की जितनी भी किताबें हैं उस पर एक जो है कानून बनना चाहिए। अगर उस पर ऊपर लोग टिप्पणी करें तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होना चाहिए। ये रामचरित मानस जहाँ भगवान का राम का, का नाम लिखा हुआ और आज जो है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, योगी जी की सरकार है, इस धार्मिक किताब को, को राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित होना चाहिए, क्योंकि रामचरित मानस रामचरित मानस के ऊपर भगवान राम का नाम लिखा है। क्योंकि जो भी रामायण में लिखा हुआ है, कुरान में लिखा हुआ है, वो हमेशा जब तक दुनिया कायम रहेगी उसकी बात मानी जाएगी। कोई उसमें से एक एक अक्षर मिटा नहीं सकता।
हमारे पीछे जो तस्वीर देख रहे हैं ये हाशिम अंसारी की है। हाशिम अंसारी बाबरी मस्जिद के मुद्दई थे। लंबे समय तक उन्होंने बाबरी पक्ष की तरफ से मुकदमा लड़ा और लगातार कहते रहे कि इस विवाद से किसी का भला नहीं होने वाला, इसको सुलझाना जरूरी है। अब उनके बेटे इकबाल अंसारी हैं जो लगातार ये कह रहे हैं कि वैमनस्यता की जो राजनीति है और वैमनस्यता के जो शब्द हैं जो अलग-अलग मंचों से लोगों के द्वारा बोले जा रहे हैं वो बंद होने चाहिए। आज उन्होंने फिर एक बड़ा बयान दिया है। इकबाल जी, क्या नया बयान दिया है आपने आज?
देखिए, सवाल अयोध्या से है और अयोध्या जो है धर्म की नगरी है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाइयों की नगरी है। और अयोध्या में दस हजार जो है मूर्तियां यहाँ हैं, जो, जो, जो अयोध्या जो है भगवान राम के नाम से जानी जाती है। तो हमारा तो यही कहना है कि, कि आजकल लोग जो है रामचरित मानस के ऊपर लोग टिप्पणी करते हैं और सरकार का भी जो है, सरकारों से जो हमारी मांग भी है कि रामचरित मानस को राष्ट्रीय जो है ग्रंथ घोषित होना चाहिए। इसलिए होना चाहिए कि लोग धार्मिक किताबों पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाइयों की किताब के ऊपर लोग टिप्पणी करते रहते हैं। हम एक सरकार से मांग करते हैं कि जो लोग जो है धार्मिक ग्रंथों पे टिप्पणी करें उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि हम अयोध्या से एक ऐलान करते हैं और एक जो है विनती भी करते हैं, लोगों से गुजारिश भी करते हैं कि जिस, जिस हर धर्म की किताबों के ऊपर प्रतिबंध होना चाहिए कि उसके ऊपर लोग टिप्पणी ना करें, क्योंकि धर्म की, की जो है धर्म की टिप्पणी जब लोग करते हैं तो हिंदू और मुसलमान, सिख, ईसाइयों में, में एक विवाद पैदा होता है। तो हम तो यही चाहते हैं कि हमारे देश में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई की जितनी भी किताबें हैं उस पर एक जो है कानून बनना चाहिए। अगर उस पर ऊपर लोग टिप्पणी करें तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होना चाहिए।
लेकिन राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित करने की जो रामचरित मानस की आपने बात की है, ये बड़ी बात है।
देखिए, रामचरित मानस जहाँ भगवान का राम का, का नाम लिखा हुआ और आज जो है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, योगी जी की सरकार है, इस धार्मिक किताब को, को राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित होना चाहिए, क्योंकि रामचरित मानस रामचरित मानस के ऊपर भगवान राम का नाम लिखा है। इसलिए हम चाहते हैं कि जो लोग भी टिप्पणी करें उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए।
लेकिन आपकी इस बात से बहुत लोग नाराज भी होंगे आपके ऊपर?
देखिए, नाराज जो है पूरी दुनिया के लोग हो जाएं, लेकिन जो सच्चाई छुप नहीं सकती, सच्चाई छुप नहीं सकती, क्योंकि वहाँ जहाँ भगवान का नाम लिखा हो उसको लोग जो, जो है टिप्पणी करते हैं। जो लोग भी टिप्पणी करते हैं उनके, उनको सजा मिलनी चाहिए। हम उस, इस बात से हमको जो है डर नहीं है, क्योंकि भगवान राम कभी अयोध्या के जो है हिंदू और मुसलमानों पे हमेशा उनका एक जो है छत्र छाया रही, और लोग आज भी यहाँ के लोग उसी शान से जिंदा हैं और यहाँ से अच्छा संदेश लोग देते रहते हैं। तो हम यही चाहते हैं कि देवी देवता जो, जो है हम जो अयोध्या वासियों के बिल्कुल करीब है, इसलिए हमें डर भी नहीं लगता।
डर नहीं लगता। आपके पिताजी भी जो थे हाशिम अंसारी, वो भी कहा करते थे कि इस विवाद को शांतिपूर्ण तरीके से समझ सुलझा लिया या कुछ होने वाला नहीं है विवाद को बढ़ाने से। आप भी उसी कदम पे आगे जा रहे हैं।
देखिए, पहले एक मुकदमा रहा, जब तक ये मुकदमा रहा तो लोग के जो है हिंदू और मुस्लिम ये केस को जो है अदालत, अदालत में देखते रहे, लेकिन कुछ दिनों के बाद में ये राजनीति में आ गया। तो राजनीति में जब, जब आ गया तो हम लोग खुद चाहते रहे कि ये जो है मुकदमा जो है मंदिर मस्जिद का मुकदमा नहीं रह गया है, अब ये राजनीति में आ गया है, इससे लोगों का नुकसान हो रहा है। तो आस्था के बिना भी जो है कोर्ट ने फैसला कर दिया, हमने उसको स्वीकार कर लिया। हम जो है आज हम हिंदुस्तान के मुसलमान हैं, इसलिए हिंदू मुस्लिम का विवाद नहीं चाहते, इसलिए जो भी कोर्ट ने फैसला किया उसका हमने सम्मान किया।
बदल रही है अयोध्या अब?
अयोध्या तो बिल्कुल बदल रही है। अगर अयोध्या जो है, अयोध्या में जो है इस वक्त जो है सड़कें जो है बढ़ाई जा रही हैं, बड़ी अच्छी बात है। हमारा भी मानना है कि सड़क अगर चौड़ी होगी तो लोगों को आने जाने वालों को बहुत आसानी होगी, क्योंकि अयोध्या बहुत कंडक्टर जो है हमेशा रही, आज भी है।
एक आखिरी सवाल है, जिस तरह से ये आपने कहा कि रामचरित मानस को राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित, इसके बड़े मायने हैं, आप ये समझ रहे हैं?
देखिए, जहाँ देवी देवताओं का नाम लिखा हो वो बड़ा होता है, ना कि इंसान जो है लोग टिप्पणी करते हैं वो बड़े नहीं होते। उनको आज नहीं कल फिर वहीं वापस आना है, क्योंकि जो भी रामायण में लिखा हुआ है, कुरान में लिखा हुआ है, वो हमेशा जब तक दुनिया कायम रहेगी उसकी बात मानी जाएगी। कोई उसमें से एक, एक अक्षर मिटा नहीं सकता, ये ताकत दुनिया के लोगों में नहीं है।
तो ये जो लोग सुनेंगे आपकी बात को, तो ऐसे लोग ये सोचेंगे क्या मन में कुछ आपके है?
देखिए, लोग जो है बहुत कुछ सोचेंगे, भाई बहुत करेंगे, हमको मार देंगे। ये जिम्मेदारी सरकार की बनती है कि, कि अगर हमें कोई मारने आवेगा तो सरकार हमको बचावे। बस इसके आगे हम कुछ कह नहीं सकते, बाकी अल्लाह मालिक है।
तो ये थे इकबाल अंसारी जो साफ तौर पर कह रहे हैं कि वैमनस्यता और धर्म को बांटने, इस तरह की जो लोग आवाज उठाते हैं या अलग-अलग मंचों से इस तरह की चीजों को बुलंद करते हैं अपने कहीं ना कहीं स्वार्थ लाभ के लिए, वो बंद होना चाहिए। और इसके लिए अगर उनकी जान भी जाती है तो वो सशर्त तैयार हैं और वो उससे डरते नहीं हैं। ऐसे लोगों से कतई नहीं जो समाज में नफरत के बीज बोना चाहते हैं। बनवीर सिंह, अयोध्या।